हेलो व्हाट्सअप गाइस, सबसे पहले आप इस एग्जांपल को देख लीजिए एंड वंस आप इस एग्जांपल को समझते हो देन आपका सारा डाउट क्लियर हो जाएगा आखिरकार ये useMemo hook क्या है एंड ये हमें कब एंड क्यों यूज़ करना चाहिए। बिलीव मी, इस एक वीडियो में आपका सारा डाउट क्लियर होने वाला है। ध्यान से देखना, ये जो एक कंपोनेंट अभी आपके सामने दिखाई दे रहा है रेड बॉक्स, जिसके अंदर ये एक पेरेंट कंपोनेंट है, ठीक है, एंड ये मेरा एक पेरेंट कंपोनेंट है। इस पेरेंट कंपोनेंट के अंदर आप देख सकते हो I have one component, ठीक है, ये मेरा फर्स्ट कंपोनेंट है and this one is my second component, ये मेरा सेकंड कंपोनेंट है। तो अब हो क्या रहा है यहाँ पे ध्यान से देखना, ये मेरा पेरेंट कंपोनेंट के अंदर मैं इस कंपोनेंट को भी कॉल कर रहा हूँ, मैं मेरा जो सेकंड कंपोनेंट है उसको भी कॉल कर रहा हूँ। मुझे बस ये चाहिए कि मैंने एक सिंपल सा एग्जाम्पल रखा कि जब भी मैं इस बटन पे क्लिक करूँ तो इसकी वैल्यू मैंने कितनी बार क्लिक की वो यहाँ पे अपडेट होता है। लेकिन यहाँ पे ये वाला जो कंपोनेंट है ना, इस पे मैंने एक एक्सपेंसिव कैलकुलेशन करके रखा हुआ है, ठीक है। एंड जब भी इस कंपोनेंट की वैल्यू चेंज होगी ये फंक्शन कॉल होगा एंड एक्सपेंसिव कैलकुलेशन है तो थोड़ा डिले लगेगा, ध्यान से देखना। तो आप इसको एकदम ध्यान से देखिए एंड यहाँ पे we have this profile of developer tools, इसको मैं ऑन कर देता हूँ। अब मैं इसको एक बार क्लिक करता हूँ, after a few milli second ये क्लिक हुआ, बट मैं अब तीन बार क्लिक करने वाला हूँ, एक दो तीन। आपने देखा guys there is a lag, कुछ तो मिली सेकेंड का लैग हो रहा है वहां पे। अब इसको मैं क्लोज भी कर देता हूँ। सो the moment इसको मैंने क्लोज की, यहाँ पे आप बहुत क्लियरली देख सकते हो एक ग्राफ मुझे दिखाई दे रहा है जहां पे this is my app component. आप देख सकते हो ये मेरा कंप्लीट एक ऐप कंपोनेंट है which did not render, but this is my memo parent component. Hope अब आपको क्लियर हो जाएगा बहुत क्लियरली। आप यहाँ पे देख सकते हो ये जो मेरा मेमो पेरेंट कंटेनर है इसके अंदर ये दो कंपोनेंट्स मैंने कॉल किए थे, जिसमें से ये पेरेंट कंपोनेंट क्यों री रेंडर होता है बोलने से, because इसके अंदर एक हुक है वो काउंट वाला, जो वो चेंज हो रहा है तो वो री रेंडर हो रहा है। लेकिन ये वाला जो कंपोनेंट है वो भी साथ में री रेंडर हो रहा है, जबकि मेरे को तो सिर्फ इस कंपोनेंट से लेना देना था एंड मैं सिर्फ इसी को ही क्लिक कर रहा था, बट स्टिल वो ये वाले जो कंपोनेंट है उसको भी वो बार बार कॉल कर रहा है, वो एक्सपेंसिव फंक्शन कॉल हो रही है। यहाँ पे देख सकते हो आप एक्सपेंसिव कंपोनेंट वाला, ये देख लीजिए, ये जो मेरा मैंने बताया ना इसका कंपोनेंट का नाम मैंने रखा है एक्सपेंसिव कंपोनेंट, है ना। तो जब भी मैं इस पेरेंट कंपोनेंट को कुछ भी कर रहा था तो ये वाला जो कंपोनेंट है ये भी बाय डिफॉल्ट कॉल हो रहा है एंड इसके होने का रीजन भी बता रहा है, why did this render, because the parent component render, simple, ठीक है। सो अब आपके मन में एक चीज ऑलरेडी आ चुका है यहाँ पे कि भाई अगर आपको ये वाले कंपोनेंट को रेंडर नहीं करवाना था तो आप यहाँ पे React.memo जो मैंने आपको कल के वीडियो में बताया था आप इसका यूज कर सकते थे। ऑब्वियसली हाँ आप ये कर सकते थे, लेकिन बताना चाहूँगा कि useMemo hook का यूज़ करोगे तो आपके लिए बहुत ईजी हो जाएगा एंड आपको एक बेस्ट एग्जाम्पल भी पता चल जाएगा। अच्छा हाँ, इसलिए मुझे useMemo hook का यूज़ करना चाहिए। तो अब जल्दी से हम यहाँ पे थोड़ा सा उसके बारे में पढ़ लेते हैं, फिर हम इसको प्रैक्टिकल देखेंगे। एटलीस्ट आपको आइडिया आ गया होगा कि फालतू में वो जो एक एक्सपेंसिव कैलकुलेशन था वो बार बार कॉल हो रहा है एंड उसको कैलकुलेट करने में इतना टाइम लग जा रहा था कि वो काउंटर का जो पार्ट है स्लो हो गया था वो। तो उसको बचाने के लिए हम useMemo hook का काम करते हैं, ठीक है। यहाँ पे बता भी रहा है इसका सिंटेक्स। तो क्या सबसे पहले हम इसका थोड़ा सा थ्योरी पढ़ लेते हैं, आपको और आइडिया आएगा, फिर हम प्रैक्टिकल देखेंगे, ठीक है। वीडियो के अंत तक जरूर देखिएगा, वीडियो पसंद आए तो लाइक, दोस्तों के साथ भर भर के शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो आप देख सकते हो कि useMemo hook आप जब लिखते हो, it's kind of like your use effect hook only. Use effect hook में भी जब आप useMemo आपका एक call back function, we need to return something and then we have one dependency. Same use effect, same use effect का सिंटैक्स है यहाँ पे, सिंपल और कुछ नहीं है, ठीक है। आप उस तरीके से समझ लो, यूज इफेक्ट का सिंटैक्स आपका useMemo में काम आ रहा है, लेकिन useMemo हम बस इसलिए यूज कर रहे हैं ताकि जो भी एक्सपेंसिव कैलकुलेशन की जो वैल्यूज है ना उनको हम कैश करके रख देंगे एंड नेक्स्ट टाइम अगर वो फंक्शन कॉल होता है तो वही कैश की वैल्यू दे देंगे बिना फंक्शन को कॉल करे, आई I mean mean, बिना फंक्शन को वापस चलाए। सिंपल फंडा बस इतना ही है। देखो ना, useMemo एक React हुक है यूज्ड फॉर मेमोइजेशन, जिसका सिंपल मतलब क्या है कि कोई भी कंपोनेंट में क्या प्रॉप चेंज हो रहा है, क्या इस पर्टिकुलर कंपोनेंट में प्रॉप चेंज हो रहा है, memoization का मतलब वही है। नाउ ये एक ऐसा टेक्निक है to optimize the performance by caching the result of expensive function calls. बताया ना मैंने, जो एक्सपेंसिव फंक्शन कॉल्स का जो रिजल्ट आप कैश पे आप स्टोर करके रख दो, अब जब भी कोई इसको कॉल करे तो पूरा फंक्शन को चलाना नहीं है, पूरी मेहनत नहीं करना है, अरे भाई रिजल्ट है ऑलरेडी दिखा दो, सिंपल। यही है useMemo का मतलब। आप I hope समझ गए। एंड सिर्फ वैल्यूज में ये काम आता है, useMemo आपके वैल्यूज को ऑप्टिमाइज करने में काम आता है एंड पूरे फंक्शन को ही ऑप्टिमाइज करना हो तब आप यूज कॉल बैक हुक का यूज करते हो। यही डिफरेंस है। फंक्शन को अगर आपको बार बार रिक्रिएट होने से बचाना है तो यूज कॉल बैक हुक, उस फंक्शन के अंदर की जो वैल्यू है सिर्फ उसको आपको you know एक जगह पे स्टोर करके रख देना है ताकि कोई भी उस फंक्शन को कॉल करे तो वैल्यू वहां से चिपका दो। तो useMemo hook, simple. useMemo is used for values, use callback hook is used for your functions जो बार बार रिक्रिएट हो रहे हैं उसको बचाने के लिए। नाउ बता भी रहा देखो, use it when you want to prevent unnecessary re execution of a function on every render. यहाँ पे वो आ गया बट कोई प्रॉब्लम नहीं है। Now useful for optimizing performance in a situation where a calculations और ऑपरेशंस आर कंप्यूटेशनली एक्सपेंसिव. समझ रहे हो ना, जो मैंने आपको दिखाया आपको पता चल चुका है। एंड यहाँ पे भी बता कि फालतू का एकदम ओवर यूज भी नहीं करना है आपको, ठीक है। ऑलराइट, मैं अब आपको इसको प्रैक्टिकल करके दिखाता हूँ। एंड मैंने आप लोगों के लिए ऑलरेडी कोड लिख के रखा हुआ है एंड Source Code बिल्कुल फ्री है, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है।
सो, अभी तक हमने बहुत देख चुका है। तो कल के वीडियो में हम मैंने आपको memo count and basically React dot memo जो फंक्शन है उसको दिखाया था। आज इस वीडियो में आप देख सकते हो मैंने एक न्यू फाइल बनाई है use memo dot J S X and use जो है वो कैपिटल है, सो इट्स अ कंपोनेंट का नाम। And here we have this perfect example जहाँ पे सो गाइस आप यहाँ पे हमारा जो कोड है उसको देख सकते हो कि मैंने ऑलरेडी लिख रखा है यहाँ पे सारा कुछ, बट हाँ मैंने useMemo hook का यूज़ नहीं किया क्योंकि मैं करके बताऊंगा। जैसे कि मैंने आपसे कहा था we have one our parent component, उसके अंदर वी हैव वन कंपोनेंट जो कि था आपका एक्सपेंसिव कंपोनेंट, जो कि ये वाला पार्ट है, ठीक है। एंड ये जो दो पार्ट है वो उसके अंदर ऑलरेडी हमने नॉर्मल तरीके से लिखा हुआ है, ठीक है। तो अब यहाँ पे हो ये रहा है सिंपल सा काउंटर एप्लीकेशन है, वी हैव वन बटन, ठीक है। एंड इस बटन को जब भी कोई क्लिक करेगा तो ये जो काउंट की वैल्यू मैं एक से इंक्रीमेंट कर रहा हूँ एंड ये जो मेरा पैराग्राफ है वहाँ पे मैं उसको रेंडर कर रहा हूँ। That's why आपको एक दो तीन दिख रहा होता है। लेकिन इसी पेरेंट कंपोनेंट के अंदर we have one more component जिसका नाम है एक्सपेंसिव कंपोनेंट, जिसको मैंने उसी फाइल पे ही बेसिकली आप कह सकते हो डिफाइन करके रखा हुआ है। इफ यू वांट आप इसको एक सेपरेट फाइल पे भी क्रिएट या डिफाइन कर सकते हो एंड यहाँ पे इंपोर्ट कर सकते हो, ठीक है। अब इस पर्टिकुलर कंपोनेंट पे मैंने क्या किया हुआ है, मैं एक एक्सपेंसिव कैलकुलेशन परफॉर्म कर रहा हूँ। हम इसको एक्सपेंसिव कैलकुलेशन इसलिए बोल रहे ताकि इस पर्टिकुलर फंक्शन को जब भी कोई कॉल करेगा ना तो एक तो मेमोरी की लगने वाली है एंड सेकंड हमारा ये जो सीपीयू है उसको मतलब बहुत मेहनत लगेगा इसको कैलकुलेट करने में। अब यहाँ पे हमारा जो ये एक्सपेंसिव कंपोनेंट है, ठीक है, इसके अंदर एक फंक्शन है दैट इज़ योर सम. आप देख सकते हो यहाँ पे मैं उस फंक्शन को कॉल कर रहा हूँ। तो अब क्या हो रहा है यहाँ पे, प्रॉब्लम देखिए क्या है। प्रॉब्लम ये है सिंपल सा कि ये इस कंपोनेंट पे अगर मैं इस बटन को क्लिक करता हूँ, ठीक है, तो ये जो है ना इसकी वैल्यू को लाइव अपडेट करने से पहले ये कंपोनेंट री रेंडर हो जाता है बिकॉज हमारा स्टेट चेंज हो रहा है यहाँ पे। And the moment state change हुआ, ये वाला जो पर्टिकुलर कंपोनेंट है ये कॉल हो गया एंड जब ये कॉल हो गया तो उसके अंदर ये जो सम फंक्शन है वो कॉल हो गया। अब अगर ये सम फंक्शन कॉल हो गया तो भाई ये जो एक्सपेंसिव कैलकुलेशन है उसको परफॉर्म करना पड़ेगा हमारे सीपीयू को एंड हमारे कंप्यूटर को इसको परफॉर्म करने में थोड़ा टाइम लग जा रहा है। तो वो जो थोड़ा सा टाइम लग रहा है ना भाई, वो तो हमें नहीं चाहिए भाई। आज के टाइम में कहाँ पेशेंस है यार, आप एक बटन क्लिक करो एक सेकंड के बाद के जात, आई मीन एक सेकंड के बाद वो वैल्यू अपडेट हो रहा, आप निकल जाओगे वहां से, बोले भाई अबे नकली है, समझ रहे हो। तो जब ये कैलकुलेट होके इसकी वैल्यू जब रिटर्न होती है, उसको मैं टोटल वाले एक अगेन एक कांस्टेंट वेरिएबल पे अपडेट करके उसको मैं रिटर्न करवा रहा हूँ, तब जाके फिर इसकी वैल्यू आपको अपडेट होके दिखाई देती है।
लेकिन अब यहाँ पे होना क्या चाहिए था, होना ये चाहिए था कि जब मैं इस बटन पे क्लिक करूँ, इससे मुझे लेना देना नहीं है, मुझे इसकी वैल्यू को टक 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 अपडेट कराना चाहिए। तो अब आपके माइंड में एक चीज़ आ रहा है, that is कल की वीडियो में मैंने बताया था, कोई भी कंपोनेंट you know जो कि अपने आप को इंडिपेंडेंट बोल रहा है एंड जब तक उस कंपोनेंट में कोई प्रॉप्स चेंज नहीं होता है उसको फालतू का आप डिस्टर्ब मत करो, उसको फालतू आई I mean mean, फालतू का आप री रेंडर मत करवाओ। सिंपल लॉजिक तो ये था, अगर आप यहाँ पे एक मेमो लगा देते, I mean React dot memo जो हमने कल पढ़ा था, अगर वो आप यहाँ पे कर देते तो ये आपका काम हो जाता है ना। मैं आपको बताता हूँ कैसे देखना। मैं रिफ्रेश कर रहा हूँ एंड प्रोफाइलर पे मैं जाऊँगा, मैं इसको रन कर रहा हूँ। अब मैं जितनी भी बार क्लिक करूँ, ये देखो स्टार्टिंग में नहीं हुआ था, स्टार्टिंग में कहाँ हुआ था ये, मैं जब तीन बार क्लिक किया तो वन टू वन तो था ही, लेकिन टू थ्री फोर दिखा ही नहीं, एट the and में डायरेक्ट चार दिखा। एंड यहाँ पे बहुत क्लियरली देख सकते हो क्यों रेंडर हुआ, because parent render हुआ, I mean because एक हुक चेंज हुआ, that's why वो री रेंडर हुआ। हमें मालूम था काउंट वाला हो रहा है, बट the best part ये है कि हमारा ये जो एक्सपेंसिव कंपोनेंट है ये रेंडर नहीं हुआ। प्रॉब्लम उधर solve, problem solve, but useMemo hook फिर क्या करूं मैं? तो अब useMemo hook क्या काम करता है मैं आपको बताता हूं। चलो ठीक है, आपने मेमो यूज़ नहीं किया, let's imagine आपने ये यूज़ नहीं की, मैंने जस्ट बताया आपको, एंड समहाउ इस पर्टिकुलर एग्जाम्पल पे वो फिट आ गया <laughs> you know, but आपको पता चला। अब देखो क्या होता है। तो अब useMemo hook हम कैसे यूज़ करें यहाँ पे, उसका सिंपल काम क्या है कि जो भी वैल्यूज़ होगा उसको वो कैश करके रख देगा, एंड नेक्स्ट टाइम आप अगर इस बटन पे क्लिक करते हो, you know component क्या हुआ यहाँ पे अपडेट हुआ, the moment state variable update हुआ तो री रेंडर हो गया, एंड सबसे पहले ही एक्सपेंसिव कंपोनेंट है ये कॉल हो जाता है। उसने देखा अरे बाबा ये तो सेम है, क्यों मैं करूँ, क्यों मैं अपनी मेहनत खर्च करूँ, वैल्यूज तो मुझे मालूम है, कैश पे पड़ा हुआ ले लो, यूँ चुटकी में कैसे उठा के दे दिया, खत्म। useMemo का काम ये है, वैल्यू को ऑप्टिमाइज करना। React.memo का क्या काम था वो आपने देखा कल के वीडियो में, ठीक है। अब देखो क्या करता हूँ, सिंपल है, यहाँ पे, यहाँ पे मैं चलूँगा इस जगह पे। सबसे पहले तो अगर आप यूज इफेक्ट लिखते हो तो भी चल जाता सिंटेक्स के लिए, बट useMemo इस तरीके से, ठीक है। इसके अंदर we have a one call back function इस तरीके से, we need to return something and here we need to pass the dependency array. ये आपका सिंटेक्स है, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा इस पर्टिकुलर, चलो इसको मैं कमेंट कर देता हूँ, ठीक है। इस पर्टिकुलर कोड को जो भी वैल्यूज रिटर्न करेगा ये मैं टोटल पे सेव करके रखना चाहूँगा, एंड मुझे ये सम फंक्शन को कॉल करना है तो इसको कॉपी करूँगा। एंड ये जो पर्टिकुलर पार्ट है, जब आपको मालूम है फैट एरो फंक्शन का ब्यूटी ये है कि अगर सिंगल लाइन ऑफ कोड हो तो आप एक बार, आई I mean mean, आपको ना तो रिटर्न लिखने की नीड है ना कर्ली ब्रेसेस की, सिंपल।
अब जब भी आप useMemo hook कॉल करोगे आपको एक कुछ ना कुछ वैल्यूज़ तो रिटर्न करना ही पड़ता है। मैंने यहाँ पे डायरेक्टली फंक्शन का ही लाइक जो जब मैं कॉल कर रहा था उसको ही मैंने रिटर्न कर दी है, तो अब उसकी वैल्यू जो भी होगी इस पर सेव हो जाएगा, ठीक है। एंड यहाँ पे मुझे इसको इंपोर्ट करना पड़ेगा फ्रॉम आवर React लाइब्रेरी, तो वो मैंने इंपोर्ट कर ली useMemo इस तरीके से, सिंपल, बस इतना ही है। फिलहाल मैं कोई डिपेंडेंसी एरे नहीं दे रहा क्योंकि मुझे यहाँ पे कोई डिपेंडेंसी एरे की नीड भी नहीं है। द मोमेंट अब मैं ये करता हूँ, मैं रिफ्रेश करूँगा, मैं अगेन प्रोफाइलर पे जा रहा हूँ, इसको मैं स्टार्ट कर देता हूँ। मैंने एक बार क्लिक की, नो प्रॉब्लम, मैं अब फट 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 तीन बार क्लिक करने वाला हूँ। देखा, नोटिस किया आपने फिर से, ये देखो। तो कहने का मतलब ये है कि अब आप useMemo hook की मदद से, ये देखो यहाँ पे दो ये हुआ, आ, एक सेकेंड, मैं यहाँ पे अगर इस पे भी क्लिक कर दूँ, हाँ चलो ठीक है, नो प्रॉब्लम। यहाँ पे ये देखो, आप बहुत क्लियरली देख सकते हो कि लाइक ये री रेंडर तो होता है, री रेंडर तो होगा, नो प्रॉब्लम, ठीक है। लेकिन आप देख सकते हो जो ड्यूरेशन है ना, it is even less than 0.1 millisecond. Duration इतना कम हो गया अब इसका, क्योंकि जो भी वैल्यू है वो तो डायरेक्टली कैश से हमें मिल रहा है एंड बस खत्म। Like this is your actual है ना, आप देख सकते हो ये आपका एक्चुअल है एंड ये आपका ये वाला पर्टिकुलर पार्ट है जहाँ पे लाइक अब टेंशन ही नहीं है। अब बहुत ईजिली लाइक ये अब आपका जो पर्टिकुलर फंक्शन है वो ऑप्टिमाइज हमने कर दी with the help of you. देखो कैसा लगा आपको guys video? I hope video थोड़ा सा लंबा गया बट फंडा आपको पता चल गया। useMemo hook का काम है कोई भी वैल्यूज हो उसको ऑप्टिमाइज करने के लिए, ठीक है। So yeah this is it guys, आज इस वीडियो के लिए इतना ही। आई होप वीडियो आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा एंड जो useMemo hook का जो डाउट था वो क्लियर हो गया होगा। One more time, useMemo का काम है to optimize the performance by caching the results of a expensive function call. Expensive function calls की जो वैल्यूज होगी उसको वो कैश कर देता है एंड नेक्स्ट टाइम वो अगर कॉल हुआ तो वो वैल्यू वहाँ पे उनको चिपका देता है बिना उस ऑपरेशन को फिर से परफॉर्म करे। क्यों? क्योंकि अब उसको तो मालूम है भाई कुछ चेंज ही नहीं हुआ है तो इसका आउटपुट तो यही आएगा ना, क्यों उसको परफॉर्म करना, डायरेक्टली वो वैल्यू दे दो। तो यहाँ पे आपका useMemo काम आता है। I know अब आपके माइंड में एक डाउट जरूर है एंड that is, यार मैंने तो वो React.memo जो कल के वीडियो में बताया था, you know, जिसका काम ये है कि कोई भी कंपोनेंट को फालतू में रेंडर होने से बचाना। एंड स्टार्टिंग में तो मैंने इस पर्टिकुलर परफॉर्म आई मीन जो हमारा आज का वीडियो था उसको मैंने मेमो के थ्रू भी सॉल्व कर ही दिया था। मैंने तो डायरेक्टली बोल दिया कि इस कंपोनेंट को रेंडर मत कराओ, जब कंपोनेंट ही रेंडर नहीं होगा तो उसके अंदर का फंक्शन चलने तो दूर की बात। लेकिन useMemo hook की मदद से भाई कंपोनेंट चलाओ, लेकिन जो फंक्शन है उसकी जो वैल्यूज है उसको ऑप्टिमाइज करो, ठीक है। And guys one more thing, मैं इसमें दो Examples आपके साथ आज इस वीडियो में शेयर करने वाला था, बट आई गेस कहीं ना कहीं ये जो पार्ट है ये भी थोड़ा सा लंबा हो गया, तो मैं वो कल की वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि लाइक मेमो तो चलो ठीक है, लेकिन समटाइम्स कुछ सिचुएशन ऐसा हो जाएगा जहाँ पे अगर आप सिर्फ मेमो लिखते हो तो भी वो आपका काम नहीं करेगा, आपको useMemo hook का ही काम लेना पड़ेगा। तो वो कौन सी सिचुएशन है वो मैं आपको कल के वीडियो में बताऊंगा, एंड परसों का video use call back hook and आपका काम खत्म। लाइक इतना हुक्स भी आपने समझ ली, आ, समझ लिया तो it's more than enough. And रही बात कंपाइलर की, तो वो हम जरूर देखेंगे, उसका आप बिल्कुल भी चिंता मत कीजिए। But React dot memo, useMemo and use call back hook को समझना जरूरी है, चाहे 2024 हो नो प्रॉब्लम, you know, क्योंकि जो ओल्ड projects है अभी भी वो उसी पे ही चालू है, तो इसलिए गाइस ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो गाइस अगर आपके पास कोई और बेस्ट एग्जांपल हो regarding, uh, useMemo, let me know in the comment section, मुझे बहुत खुशी होगी, बाकी लोगों की भी हेल्प हो जाएगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ भर भर के share, and next target is 7 lakh subscriber, अभी तक नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिएगा। मिलता हूँ मैं आपको कल की वीडियो में, till then guys thank you so much, take care.